Subscribe करें हमारा YouTube channel, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी YouTube अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नमस्कार साथियों, Parishkar World ऐप पर आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, REET के लिए जो परिष्कार के द्वारा ऐप पर आप लोगों के लिए जो 140 प्लस क्वेश्चन की मार्किंग के अंतर्गत जो टेस्ट श्रृंखला चलाई जा रही थी, उसमें आज हम इतिहास से संबंधित प्रश्नों पर परिचर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं आपके टेस्ट को। देखिए, आपको पता है कि भारतीय इतिहास का एक बहुत बड़ा पोर्शन आपके REET के अंतर्गत है। आज हम राजस्थान और इतिहास के जो भी टॉपिक्स उसमें दिए गए हैं उन पर आज परिचर्चा करते हैं, उनके कुछ सवालों पर। देखिए, पहला सवाल है, सिंधु लिपि के प्राचीनतम नमूने कब प्राप्त हुए? सिंधु लिपि, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि का प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुआ या कब प्राप्त हुआ? तो एक है 1813 में, बी है 1853 में, सी है 1893 में और डी है 1913 में। तो साथियों, इसका सही उत्तर है आपका ये बी, 1853 में। कैसे? तो वो ऐसे कि जब भारतीय पुरातत्व विभाग के जनक के नाम से प्रसिद्ध, जनक के नाम से प्रसिद्ध कनिंघम हड़प्पा के टीले पर गए थे पहली बार, वो वर्ष थी 1853 ईस्वी। और कनिंघम महोदय को 1853 ईस्वी में यहां से एक मोहर की प्राप्ति हुई, मोहर की, और उस मोहर को अपने साथ ले आए। उस मोहर के ऊपर एक सींग वाला गेंद जो है बैल अंकित था और उसके ऊपर कुछ लिपि के साक्ष्य थे। लेकिन जो सिंधु सभ्यता की मोहरें होती थीं उन पर इस प्रकार की एक गोल गुंडी पीछे की तरफ लगी होती थी, और उस गुंडी को देखकर इन्होंने क्या किया, सोचा कि यह मोहर तो नहीं है माना उसको, ये माना कि ताबीज है। और उस इस आधार पर मोहरों पर सिंधु सभ्यता की लिपि का अंकन होता था। इस आधार पर सबसे पहले जो मोहरों का जो या यूं कहें लिपि का जो साक्ष्य मिला वो मिला कब? 1853 में। ये आपका पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मोहर पर योगी की मुद्रा में चार पशुओं से आवृत एक देवता का अंकन है, वे चारों पशु कौन कौन से हैं?
ऑप्शन है चीता, गेंडा, भैंसा व अश्व। दूसरा है आपका चीता, गेंडा, सर्प व वृषभ। तीसरे में सिंह, गेंडा और वृषभ। और चौथे में बाघ, गेंडा, भैंसा व हाथी। क्या आंसर होगा इसका? तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है डी, पशुपति की मोहर, सिंधु सभ्यता की सबसे प्रसिद्ध मोहर या सील, जो हमें कहां से प्राप्त हुई? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई। इसको खोजा किसने? कैप्टन मैके ने खोजा, कैप्टन मैके ने। और इस मोहर के ऊपर एक तीन सींग वाले और तीन मुख वाले एक योगी की प्रतिमा क्या है, बनी हुई है, जिसके एक तरफ दो जानवर, एक तरफ दो जानवर हैं। तो बस वही चार जानवर वो आपसे पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर होगा, एक तरफ तो है चीता, गेंडा, भैंसा और हाथी, ये चार जानवर हैं। और इसके पैरों में दो हिरन भी बैठे हुए हैं, दो हिरन भी बैठे हुए हैं। इस प्रकार अगर कुल जानवरों की बात की जाए, जानवरों की, तो कुल जानवरों की संख्या तो है छह, कुल जानवरों की संख्या तो छह है। लेकिन अगर प्रजाति पूछी जाए कि कितने जान प्रजाति के जानवर हैं, तो साथियों ध्यान रखिएगा पांच प्रजाति के जानवर हैं, क्योंकि इसके अलावा दो हिरन भी बैठे हुए हैं, हिरन, तो हिरनों को भी हमको काउंट करना पड़ेगा। और इस प्रकार एक, दो, तीन, चार और पांच, प्रजाति तो पांच हो गई, और लेकिन जो जानवरों की संख्या है वो कितनी है? छह है। तीसरा प्रश्न है आपका, उत्तरी ध्रुव को आर्यों का मूल निवास स्थान मानने वाले विद्वान हैं। A Max Muller, B Dayanand Saraswati, C Bal Gangadhar Tilak या डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है साथियों ये बाल गंगाधर तिलक। तिलक उग्र राजनीति, उग्र नीति के जनक तिलक, उग्र नीति के जनक तिलक। और तिलक द्वारा मांडले जेल में, मांडले जेल में सजा काटने के दौरान Arctic home of the Vedas ग्रंथ की रचना की गई और उसी ग्रंथ में इन्होंने जो है आर्यों का मूल निवास स्थान उत्तरी ध्रुव को बताया, Arctic home of the Vedas. अगला प्रश्न देखते हैं, अथर्ववेद में वर्णित प्रथम कृषि वैज्ञानिक कौन था? ऑप्शन है वशिष्ठ, गौतम, सुदेश या पृथ्वीवैन्य।
तो इसका राइट आंसर है ये पृथ्वीवैन्य। पृथ्वीवैन्य अथर्ववेद में, अथर्ववेद में स्पष्ट रूप से हमें जो है कृषि प्रक्रिया की जानकारी मिलती है और अथर्ववेद में यह वर्णित है कि सबसे पहले कृषि प्रक्रिया को जन्म पृथ्वीवैन्य द्वारा दिया गया था अथर्ववेद में। हालांकि ऋग्वेद के अनुसार, ऋग्वेद के अनुसार जो कृषि प्रक्रिया की, की शुरुआत की थी वो मनु द्वारा की गई थी। और किसने चलवाया? तो आश्विन बंधुओं ने। आश्विन बंधुओं ने जो है मनु को हल चलाने की क्या दी, शिक्षा दी। यह ऋग्वेद में उल्लेखित है। लेकिन अथर्ववेद के अनुसार पृथ्वीवैन्य द्वारा जो है कृषि प्रक्रिया की क्या की गई, शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न है आपका पांचवा, बौद्ध धर्म का हीनयान संप्रदाय विश्वास करता है। ऑप्शन है गौतम बुद्ध एक महामानव या महापुरुष हैं किंतु अवतार नहीं, बी गौतम बुद्ध एक अवतार हैं, सी गौतम बुद्ध एक साधारण मानव है, या डी गौतम बुद्ध एक साधारण शासक हैं। आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। हीनयान संप्रदाय, प्रश्न को थोड़ा सा पढ़ने का प्रयास करें कि हीनयान संप्रदाय, बौद्ध धर्म का हीनयान संप्रदाय। तो साथियों इसका राइट आंसर है ये, गौतम बुद्ध एक महामानव या महापुरुष हैं किंतु एक अवतार नहीं। बिल्कुल, क्योंकि महात्मा बुद्ध के निर-, महापरिनिर्वाण के बाद जो भिक्षुक संघ था, भिक्षुक संघ, भिक्षु संघ, वह दो भागों में विभाजित हो जाता है। एक तो आगे चलकर कहलाया हीनयान और एक कहलाया महायान। ये जो हीनयानी हैं ये बुद्ध के नियमों का अक्षर से पालन करने वाले हैं और महात्मा बुद्ध ने भी ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं किया था और उन्होंने कभी भी स्वयं को ईश्वर नहीं कहा। और यही कारण है कि हीनयान वाले जो जितने भी अनुयायी हैं वो बुद्ध को केवल और केवल महामानव के रूप में स्वीकार करते हैं, जबकि महायान दर्शन के अंदर बुद्ध को ईश्वर माना जाता है, ईश्वर माना जाता है। और यही कारण है कि बुद्ध को ईश्वर माने जाने के कारण सबसे पहले महायान दर्शन में ही बुद्ध की क्या हुई, मूर्ति पूजा शुरू हुई, मूर्ति पूजा, मूर्ति पूजा की शुरुआत हुई। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रारंभिक बौद्ध साहित्य में वर्धमान का उल्लेख किस नाम से हुआ है? महावरी, जिन, निगंठनाथ पुत्र या आहर्त? इसका सही उत्तर है वर्धमान, अर्थात महावीर स्वामी। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर महावीर स्वामी, और जैन धर्म के चौबीस तीर्थ, चौबीसवें तीर्थकर महावीर स्वामी को बौद्ध ग्रंथों में कहा गया है निगंठनाथ पुत्र। निगंठनाथ पुत्र की संज्ञा दी गई है महावीर स्वामी को बौद्ध ग्रंथों में, प्रारंभिक बौद्ध साहित्य में।
ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, निगंठनाथ पुत्र कहा गया। अगला प्रश्न है, स्तूप एवं चैत्य निर्माण के निर्देश तथा इनमें स्थापित करने के लिए बुद्ध के अवशेषों को लेकर विवाद का विवरण सर्वप्रथम मिलता है। ऑप्शन आपके सामने, मिलिंद पणो, मध्यम निकाय, महापरिनिब्बान सूत्र या ज्ञान प्रस्थान सूत्र में। और उसका सही उत्तर है महापरिनिब्बान सूत्र। महापरिनिब्बान सूत्र ये बौद्ध ग्रंथ है साथियों, और इस बौद्ध ग्रंथ में हमें बुद्ध के निर्वाण, महापरिनिर्वाण में प्रवेश, प्रवेश के बाद राम संभार नदी के तट पर कुशीनारा में दाह संस्कार प्रक्रिया और दाह संस्कार प्रक्रिया के बाद जो है बुद्ध के अस्थि अवशेषों को लेकर हुए झगड़े और झगड़े के निवारण करने वाले ब्राह्मण द्रोण का उल्लेख मिलता है। और इसी ग्रंथ में हमको ये जानकारी मिलती है कि बुद्ध के अस्थि अवशेषों पर जो है स्तूपों का निर्माण या चैत्यों का निर्माण किया गया और बुद्ध के अस्थि अवशेषों को आठ भागों में बांटा गया था, आठ भागों में। ये सारी जानकारी हमें इसी ग्रंथ से मिलती है, महापरिनिर्वाण सूत्र से। अगला है आठवां सवाल, किस महाजनपद का शाब्दिक अर्थ पशुपालक समुदाय था? ऑप्शन है वत्स, पांचाल, मत्स्य या वज्जी। तो इसका सही उत्तर है ये वज्जी संघ। वज्जी संघ, वज्जी संघ का अर्थ था पशुपालक संप्रदाय या समुदाय, और इसमें आठ जो छोटे छोटे कबीलों का एक संघ था, आठ, और इसीलिए इसका नाम पशुपालक समुदाय या वज्जी संघ था। अगला प्रश्न, राजगृह के चारों ओर धातु चैत्य का निर्माण करवाया था। राजगृह, अब राजगृह से हम प्रश्न को पकड़ेंगे, ऑप्शन देखेंगे, अजातशत्रु ने, शिशुनाग ने, महापद्मनंद ने या घनानंद ने। तो इसका राइट आंसर होगा ये अजातशत्रु ने। अभी पिछले प्रश्न में मैंने बताया कि बुद्ध के अस्थि अवशेषों को आठ भागों में बांटा गया था और आठ भागों में से एक भाग अजातशत्रु ने लिया और अजातशत्रु जो है हिरियक वंश का दूसरा शासक था तथा बुद्ध का अनुयायी था, और इसके द्वारा बुद्ध के अस्थि अवशेषों पर धातु, अस्थि अवशेषों को बोलते हैं धातु, और चैत्य का मतलब स्तूप से है, का निर्माण करवाया था। दसवां, दसवां प्रश्न देखिए, मौर्यकालीन मृदभांडों को क्या कहा जाता है? ए चित्रित घूसर मृदभांड, बी लाल पर काले रंग के मृदभांड, सी उत्तरी काली पॉलिश वाले भांड और डी चित्रित भांड। तो उसका राइट आंसर है उत्तरी काली पॉलिश वाले मृदभांड। ठीक है, क्योंकि मौर्यकालीन है, मौर्यकाल में यही मृदभांड चला करता था। ग्यारहवां प्रश्न अगला, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में वर्णित प्रणय कर का अर्थ है।
ऑप्शन आपके सामने, ए आपातकालीन कर, बी अंतरजातीय प्रणय संबंधों पर लगाया गया कर, सी विधवा प्रणय संबंधों पर लगाया गया कर, या डी नियोग पर लगाया गया कर। तो उसका राइट आंसर है आपातकालीन कर। बारहवां प्रश्न, अशोक के सारनाथ सिंह शीर्ष स्तंभ के फलक पर प्रदर्शित पशुओं का सही क्रम क्या है? ए ऑप्शन में हाथी, वृषभ, अश्व या सिंह, हाथी, वृषभ, सिंह, अश्व, सिंह, वृषभ, अश्व, हाथी, अश्व, सिंह, वृषभ, हाथी। तो उसका राइट आंसर है ये हाथी, वृषभ, अश्व, सिंह। सारनाथ स्तंभ चार पशु आकृति के नीचे गोल फलक पर ये चार जानवर अंकित हैं, हाथी, वृषभ, अश्व और सिंह। बुद्ध के गर्भ में आने का प्रतीक हाथी, युवावस्था का यौवन का वृषभ, गृहत्याग का अश्व, और जब वो बुद्ध बन गए तो अपराजित अवस्था को या समृद्धि का प्रतीक क्या है? सिंह। तो ये चारों चारों जानवरों को यह उचित क्रम यही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, किस सूफी संत को उदार एवं सहिष्णु दृष्टिकोण के कारण महबूब इलाही या ईश्वर के प्रेमी कहा जाता था? महबूब इलाही। ऑप्शन है बहाउद्दीन जकारिया, शेख कुतुबुद्दीन बाबा फरीद, निजामुद्दीन औलिया या ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो उसका राइट आंसर है निजामुद्दीन औलिया। दिल्ली में, दिल्ली के प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया, मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन निजामुद्दीन औलिया, अमीर खुसरो के गुरु निजामुद्दीन औलिया और भारत के प्रसिद्धतम चिश्ती शाखा के संतों में से एक निजामुद्दीन औलिया, इन्हें महबूब इलाही या ईश्वर के प्रेमी के नाम से भी संबोधित किया जाता था। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका का रचनाकार कौन था? ऑप्शन है नाभादास, सूरदास, तुलसीदास या रसखान। तो उसका राइट आंसर है रसखान। प्रेम वाटिका, प्रेम वाटिका ग्रंथ रसखान। मुगल काल में, मुगल काल में भगवान श्री कृष्ण पर रचनाएं करने वाला एकमात्र मुस्लिम रसखान, बहुत बड़े कृष्ण भक्त थे रसखान, और इनके द्वारा प्रेम वाटिका ग्रंथ की क्या की गई थी? रचना की गई थी। अगला प्रश्न, मुगल काल में आईना ए दहसाला प्रणाली, आईना ए दहसाला प्रणाली किसने प्रारंभ की? हुमायूं, अकबर, जहांगीर या शाहजहां? तो इसका राइट आंसर है आईना ए दहसाला। इस प्रणाली का जनक जो था वो कौन था? तो इसका प्रणाली का जनक था अकबर, और अकबर के दरबारी टोडरमल, टोडरमल ने जो है गुजरात में इस प्रणाली को लागू किया।
और उसके बाद संपूर्ण भारत में अकबर के द्वारा इसे लागू किया गया। यह भूमि कर निर्धारण की एक पद्धति थी या प्रणाली थी। अगला प्रश्न है आपका, मुगल काल में जकात का आशय था व्यापार कर जो कुल मूल्य का 20% था, युद्ध की लूट, भूकर जो मुसलमानों के ऊपर उपज का 10% की राशि का लगाया जाता था, या गैर मुसलमानों के ऊपर लगाया गया कर। तो इसका राइट आंसर होगा भूकर जो मुसलमानों के ऊपर उपज का 10% की राशि का लगाया गया था। मतलब मुसलमान जो किसान थे उनसे भूमि कर के रूप में जो राशि ली जाती थी उसे जकात कहा जाता था, और यह कितना होता था? 10% का होता था। अगला प्रश्न है, शेरशाह के समय चांदी का रुपया व तांबे के दाम का विनिमय दर क्या था? क्या अनुपात रहा था शेरशाह के सूरी के शासनकाल में? तो इसका ऑप्शन ऑप्शन है एक अनुपात आठ, एक अनुपात सोलह, एक अनुपात बत्तीस और डी है एक अनुपात चौसठ। तो इसका राइट आंसर है ये एक अनुपात चौसठ। मतलब इस समय चांदी और सोने के जो मूल्य में अंतर था वो था एक अनुपात चौसठ। अगला प्रश्न, यह न तो प्रथम था, न ही राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता के लिए युद्ध। अठारह सत्तावन के विद्रोह के संबंध में उक्त कथन किसका है? ऑप्शन है V D Savarkar, S N Sen, R C Majumdar या बेंजामिन डिजरेली। और राइट आंसर है इसका R C Majumdar. R C Majumdar ने अठारह सत्तावन के युद्ध के लिए कहा, क्रांति के लिए कहा कि नहीं, न तो यह प्रथम था, न ही यह राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता के लिए युद्ध था। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की? गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले। पहला अठारह सौ अट्ठासी का इलाहाबाद अधिवेशन, 1905 का बनारस अधिवेशन, अठारह सौ सत्तासी का मद्रास अधिवेशन या 1906 का कलकत्ता अधिवेशन। और उसका राइट आंसर है 1905 का बनारस अधिवेशन। 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष थे गोपाल कृष्ण गोखले। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादी युग में भारतीय ग्लैडस्टोन की उपाधि दी गई। एम ए जिन्ना को, गोपाल कृष्ण गोखले को, फिरोज शाह मेहता को या दादा भाई नौरोजी को? और इसका राइट आंसर है ये दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी पारसी थे, बहुत बड़े समाज सुधारक थे और इन्हें भारतीय ग्लैडस्टोन या ओल्ड ग्रैंडमैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। भारतीय ग्लैडस्टोन दादा भाई नौरोजी। अगला प्रश्न है आपका, रैयतवाड़ी व्यवस्था के जन्मदाता थे थ्रावटन, होम्स, थॉमस मुनरो या कैप्टन रीड। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था के जनक थे होम्स। रैयतवाड़ी व्यवस्था अंग्रेजों द्वारा भारत में जो किसानों से कर लेने के लिए जो व्यवस्था की संचालित की गई थी उसका नाम है रैयतवाड़ी और उसका नाम, इसके जनक थे कौन? होम्स। अगला प्रश्न है आपका, यदि भारत को जानना है तो पहले विवेकानंद को पढ़ो, कथन है आर एन टैगोर रविन्द्रनाथ टैगोर का, आर सी बोस नेताजी सुभाष चंद्र बोस का, पंडित नेहरू या सरदार पटेल। और इसका राइट आंसर है ये आर एन टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर। टैगोर जी ने विवेकानंद स्वामी जी के लिए कहा कि अगर आपको भारत को जानना है तो आप पहले विवेकानंद जी को पढ़ें, क्योंकि इनके कथन युवाओं के लिए प्रेरणादायक है, युवाओं के मोटिवेटर रहे विवेकानंद जी। अगला प्रश्न है आपका, धींगा गणगौर का त्योहार कहां मनाया जाता है? ऑप्शन है जोधपुर, उदयपुर, सिरोही या बूंदी। राइट आंसर है आपका ये उदयपुर। इस त्योहार की शुरुआत मेवाड़ के राणा राज सिंह द्वारा अपनी पत्नी की स्मृति में की गई थी और यह यहीं की प्रसिद्ध है, उदयपुर की। अगला प्रश्न, मदील क्या है? एक मिट्टी का पात्र, एक प्रकार की पगड़ी, एक चित्र या एक प्रकार का वस्त्र। तो साथियों, मदील जो है एक प्रकार की पगड़ी है। यह पगड़ी मदील जो है दशहरे के अवसर पर कोटा में इस पगड़ी को पहना जाता है, दशहरे के अवसर पर यह मदील। अगला प्रश्न है आपका, नवलखा दरवाजा किस दुर्ग का प्रवेश द्वार है? बीकानेर, जालौर, मेहरानगढ़ या रणथंभौर? और इसका राइट आंसर होगा रणथंभौर। रणथंभौर दुर्ग का प्रधान प्रवेश द्वार नवलखा दरवाजा के नाम से जाना जाता है। यह एक गिरिदुर्ग है और इस पर चौहान वंश के शासक हम्मीर देव चौहान का पराक्रम जुड़ा हुआ है इस दुर्ग से। अगला प्रश्न है आपका, वेसरी नामक आभूषण किस शैली में चित्रित किया गया है? जोधपुर शैली, बूंदी शैली, किशनगढ़ शैली या कोटा शैली? आंसर है आपका इसका किशनगढ़ शैली। किशनगढ़ शैली में जो है वेसरी नामक आभूषण को दिखाया गया है। महिलाओं को नाक में बड़ी सारी नथ पहने हुए, जो जंजीर के माध्यम से यहां बंधी होती है, उसे वेसरी कहते हैं और उस वेसरी नामक आभूषण को इस शैली में चित्रित किया गया है। कुंभा किस वाद्य यंत्र का वादक था? ऑप्शन है वीणा, सितार, बांसुरी या उपरोक्त सभी। और इसका राइट आंसर है कुंभा। बहुत बड़ा संगीतज्ञ तो था ही था, इसके अलावा बहुत कुशल वीणा वादक भी थे वो।
अगला प्रश्न है, वृंदावन में गोविंद देव जी मंदिर का निर्माता थे मान सिंह प्रथम, मिर्जा राजा जयसिंह प्रथम, विशन सिंह या सवाई जयसिंह द्वितीय। तो गोविंद देव जी मंदिर का निर्माण जो वृंदावन में हुआ उसके निर्माता थे मान सिंह प्रथम। मान सिंह प्रथम के द्वारा यह मंदिर क्या है बनवाया गया था। और बाद में फिर जब औरंगजेब के हिंदू विरोधी नियमों का जब पालन हुआ तब यहीं से गोविंद देव जी की मूर्ति को बचाकर जयपुर लाया गया था। तो इसका राइट आंसर मान सिंह प्रथम होंगे। अगला प्रश्न है, अठारह सत्तावन की क्रांति में जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट थे शावर्स, ईडन, मैंथन या एच बेंथे। और इसका राइट आंसर है ईडन। छह सैनिक छावनी थी वैसे तो अठारह सत्तावन क्रांति में हमारे राज्य में, राजस्थान में, लेकिन जो पॉलिटिकल एजेंट की बात करेंगे तो जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? ईडन था। और साथियों अंतिम सवाल आपका, मत्स्य संघ की राजधानी थी। तो साथियों मत्स्य संघ की राजधानी क्या थी? अलवर। मत्स्य संघ की राजधानी कौन सी थी? अलवर इसकी राजधानी थी। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो मत्स्य संघ है, एकीकरण के निर्म-, जब हमारे राजस्थान का एकीकरण हुआ या निर्माण की प्रक्रिया चली तो जो प्रथम चरण था उसको मत्स्य संघ कहते हैं। और उसके उद्घाटनकर्ता का नाम था नरहर विष्णु गाडगिल, एन वी गाडगिल। और उसका निर्माण 18 मार्च उन्नीस सौ, सॉरी, वहाँ 18 मार्च 1948 को हुआ। ये आपके 30 सवाल हो गए। मैं आशा करता हूं कि आपको, आपने बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन इसमें दिया गया और मेहनत कीजिए, समय के अनुसार बढ़ते चलिए, पढ़ते चलिए, अपने आप में उत्तरोत्तर सुधार कीजिए। इन्हीं सभी शुभकामनाओं के साथ बेस्ट ऑफ लक और नमस्कार।